हैप्पी होली दोस्तों। तो hello guys, welcome back to my channel masala queen. तो आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ बिल्कुल स्वस्थ मस्त खुश होंगे। और आ, होली का त्यौहार है तो दोस्तों आप लोग एंजॉय कर रहे होंगे। तो होली में बहुत ही ज़बरदस्त तरह की gujiya बनती है। तो दोस्तों आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही इन यूनिक तरीके की gujiya. तो दोस्तों इसे प्रिकिया भी कहा जाता है हमारे तरफ, तो आप लोग की तरफ क्या कहा जाता है आप ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। तो दोस्तों मैं यहाँ पे मैंने कुछ Ingredients लिए हैं जो कि मैंने नेम डिस्प्ले पे स्क्रीन पे डिस्प्ले कर दिया है, तो आप देख सकते हैं। सूजी लिया है, तो देखिए ये ये आपको दिख रहा होगा maida, जो कि 250 ग्राम लिया है दोस्तों। तो इसे हम एक बड़े से कटोरे में, ये कोई भी चीज़ हो जिसमें आराम से रख सकते हैं वो ले लें। उसमें हम डाल देंगे घी और हाथों की मदद से कर देंगे मिक्स। तो दोस्तों इसे मिक्स अच्छी तरह से कर लेते हैं पहले। तो देखिए यहाँ पे मैं बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब डालेंगे हल्का हल्का पानी और आटे की तरह इसे गूंद लेंगे। तो दोस्तों ये बनाना काफ़ी आसान है, आप घर पे बना सकते हैं बहुत ही आराम से। बाज़ार में जैसे gujiya मिलती है ना, बिल्कुल वैसा ही स्वाद देगा और बहुत ही अच्छा तरीका से बना सकते हैं। और दोस्तों आप एक भी वीडियो को स्किप ना करें ताकि आपको फुल स्टेप पता रहे कि आप कैसे बना सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने डाला है घी। अब इसमें हम डालेंगे सूजी। थोड़ा सा इसको आ, मतलब भून लेते हैं, मतलब हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेते हैं। तो दोस्तों इसे चलाते रहेंगे ताकि ये जले ना और लो फ्लेम पे रखें। और ये काफ़ी अच्छे तरीके से सूजी हमारा हो चुका है। तो इसमें हम डालेंगे mawa. तो इसमें mawa 100 ग्राम हम डाल दे रहे हैं दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने mawa डाल दिया है और कर देते हैं अच्छी तरह से इसे मिक्स, ताकि ये सूजी के साथ mawa अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो देखिए कितना अच्छा से मिक्स हो चुका है दोस्तों। तो अब हम इसे नीचे उतार लेते हैं और थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तो दोस्तों ये ठंडा हो चुका है, तो हम इसे एक कटोरे में लेंगे, बड़े से कटोरे में। और इसको लेने के बाद हम इसमें डालेंगे चीनी का पाउडर। मैंने मिक्सर जार में चीनी को डाल के अच्छी तरह से इसका पाउडर बना लिया है। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स डालेंगे दोस्तों, जो भी आपके घर पे ड्राई फ्रूट्स मौजूद हों आप डाल सकते हैं। तो मेरे पास जो जो था मैंने डाल दिया। और यहाँ पे हल्का सा इलायची पाउडर डालेंगे ताकि इसका फ्लेवर अच्छा लगे और टेस्टी लगे। तो दोस्तों कर देते हैं इसे चम्मच से मिक्स इसी तरीके से। तो दोस्तों ये काफ़ी टेस्टी लगता है। इस तरीक़े से अगर फीलिंग बनाइएगा तो आपको बहुत अच्छा लगेगा खाने में। दोस्तों यहाँ पे मैंने चीनी डाल दिया है चाशनी बनाने के लिए, पानी डाल दिया है, थोड़ा सा उबलने देते हैं। तो मैंने यहाँ ज़्यादा पानी नहीं डाला है, नॉर्मल सा ही एक गिलास के हिसाब से डाला है और इसे होने देते हैं। तो अब हमारा चाशनी भी उधर हो चुका है, उधर मैंने बना के रख दिया है। यहाँ पे मैं फिर से वो आटा जो मैंने पहले maida का लगाया था डो, उसे फिर से हाथों की मदद से इसे थोड़ा सा कर लेती हूँ ताकि ये अच्छी तरह से आ, मतलब सेट हो जाए। तो दोस्तों इसे छोटी छोटी लोइयाँ बना लेते हैं और पूड़ियों की पूड़ी बनाते हैं ना आप जैसे, उसी तरह से हम इसे आ, बेल लेते हैं। तो दोस्तों छोटी छोटी पूड़ियाँ बनाएंगे। तो लीजिए मैं एक पूड़ी बना के आपको दिखाती हूँ कैसे बनाते हैं। तो दोस्तों मैं एक छोटा सा पूड़ी बना ली हूँ और अब मेरे पास एक मशीन भी है जिसमें कि मैं आराम से ये जो gujiya होता है इसे बना सकती हूँ। चारों तरफ से हम ऑयल लगा देंगे और इस पूड़ी को जो है ना इस तरीके से रख देंगे अच्छे तरीके से ताकि ये बिल्कुल सेट हो जाए। और इसमें जो हमने फीलिंग बनाया ना, बिल्कुल फीलिंग ज़बरदस्त है दोस्तों। इस तरीके से फीलिंग अगर बनाएंगे तो आप बार-बार खाने को चाहेंगे। तो दोस्तों ये फीलिंग को डालने के बाद हम थोड़ा सा इसे पैक कर देते हैं। तो इस तरीके से बहुत ही आसान तरीके से आप घर पे बना सकते हैं। अगर आपको मतलब बनाने नहीं आता है gujiya तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। तो हमारा gujiya देखिए दोस्तों कितना सुंदर सा बनकर तैयार है। इस तरीके से हम सारे gujiya को बना लेंगे और आप चाहे तो हाथों की मदद से भी बना सकते हैं, हाथों से भी उसे मतलब डिज़ाइन से बना सकते हैं। तो दोस्तों आज मैंने मशीन ही यूज़ किया है, आज मैं हाथ नहीं लगाई हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे अब क्या किया है ना, ऑयल को बहुत ही अच्छे तरीके से रख दिया था गैस पे गर्म होने के लिए। तो हल्का सा गर्म होने के बाद इसमें सारे gujiya को डाल दे रहे हैं और इसे थोड़ी देर तक पका लेते हैं। तो दोस्तों हम इसे थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने देते हैं, ज़्यादा देर तक हमें नहीं करना है फ्राई, बिल्कुल हल्का सा ही गोल्डन ब्राउन होगा, बस हमारा gujiya तैयार है। तो दोस्तों देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है, गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इसे ऑयल से निकाल लेते हैं और रख लेते हैं एक प्लेट पे। तो इस तरीके से आप recipe बनाएं, आपको बिल्कुल यूनिक तरीका है दोस्तों। आप चाहें तो इस तरीके से भी खा सकते हैं और अगर आप चाहें तो चाशनी में भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने चाशनी बना के जो रखा था दोस्तों उसमें मैं इसे डाल दे रही हूँ अच्छे से और मिक्स कर दे रही हूँ। तो लीजिए दोस्तों हमारा gujiya बनकर तैयार है। तो एंजॉय कीजिए होली में gujiya के साथ। और अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा Share कीजिए, Like कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहेगी। इसी तरह से मैं आपके लिए डेली इजी इजी और टेस्टी recipe लाते रहती हूँ दोस्तों। और अगर आपको कोई और recipe जाननी हो जो मैंने अभी तक अपलोड नहीं किया है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें ताकि मैं आपके लिए वो वीडियो लाने की कोशिश करूँगी। और आप आज एंजॉय कीजिए तो ये gujiya के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।